नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं एक ऐसे कंपनीज के बारे में बात करूँ जो कंपनी आज आपको सबसे सस्ते दामों में उस कंपनी का शेयर दे रहा है। शायद इस मौका शायद आपको दोबारा ना मिले। देखिए, आप कहेंगे सर क्या आप इस कंपनी के ऊपर रिकमेंडेशन कर रहे हैं, क्या आप इस कंपनी के ऊपर निवेश करने के लिए बोल रहे हैं? ऐसे बिल्कुल भी नहीं। मेरे कभी भी कोई भी वीडियो में आपको इस चीज़ देखने को नहीं मिलेगा कि मैं आपको रिकमेंडेशन करूँ इस कंपनी का शेयर खरीदारी करिए, इसको बेचिए, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि देखिए डिसीजन आपको होना चाहिए। क्योंकि देखिए आप इतने मेहनत से पैसा कमा के लेके आए हैं और उस पैसे को आप इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं, तो आपको भी थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा डिसीजन तो आपका ही होना चाहिए, मतलब पूरा का पूरा डिसीजन आपका ही होना चाहिए। तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ क्योंकि आपको पता चले जिस कंपनी के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वो अच्छी कंपनी है और अभी सस्ते में मिला है तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। देखिए वॉरेन बफेट जी ने एक बात कही है कि उन्होंने कहा है कि मैं तब कंपनी के ऊपर निवेश करता हूँ जब अच्छे कंपनी मुझे डिस्काउंट में दे। इसका मतलब मैं मान के चले कोई भी शेयर इस लेवल में चल रहा है, इस लेवल में चल रहा है, मैं यहाँ पे कभी भी खरीदारी नहीं करूँगा। जब वो करेक्शन देगा, डिस्काउंट में देगा, तब मैं खरीदारी करूँगा। तो इस लेवल में खरीदारी करूँगा, उसके बाद फिर से वो रीबैक जाएगा और मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो हमेशा जब मार्केट में जाते हैं तो कुछ प्रोडक्ट आप डिस्काउंट में खरीदना चाहते हैं, किसी भी दुकान में, किसी भी शॉप में आपको डिस्काउंट मिले तब वो शॉप में, दुकान में आप चले जाते हैं। तो आपको भी इसी तरीके से स्टॉक को फाइंड आउट करना है, कौन सा कंपनी डिस्काउंट में मिल रहा है। डिस्काउंट में मिल रहा है इसका मतलब ये नहीं कि हर कंपनी अच्छे है, आपको देखना है वो कंपनी कितना बेस्ट है। तो चलो आज टाटा ग्रुप के साथ जुड़े हुए कंपनीज के बारे में बात करूंगा। तो जो टाटा मतलब आप सभी जानते हैं ट्रस्ट, उसी के साथ जुड़े हुए इस कंपनी है जो फ्यूचरिस्टिक कंपनी है। आप कहेंगे सर फ्यूचरिस्टिक क्यों? क्योंकि देखिए मैं इस कंपनी के बारे में कुछ पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगा जो आपको शायद फ्यूचर में अच्छा खासा ग्रोथ जरूर दे सकते हैं। तो कंपनी कौन सा है, कंपनी का नाम क्या है, उसको जानने से पहले मैं चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जरूर कहूंगा और टेलीग्राम को भी ज्वाइन करने के लिए जरूर कहूंगा। और हाँ, अभी तक आपने शॉर्ट वीडियोस मेरे चैन-, मतलब नया सीरीज को नहीं देखा तो जाकर देख लीजिए, बहुत सारा इन्फॉर्मेशन वहां से आपको मिलता रहेंगे। तो देखिए कंपनी का नाम है voltas. आप सभी जानते हैं voltas एक टाटा ग्रुप की कंपनी है। आप देख सकते हैं इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, टाटा ग्रुप। टाटा, टाटा ग्रुप मतलब ट्रस्ट। देखिए इस चीज को आप दिमाग में ऐसे भी बैठा मत लीजिएगा कि टाटा ग्रुप मतलब बहुत बड़ा काम करेगा, बहुत बड़ा होगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। टाटा ग्रुप के बहुत सारे कंपनीज है जो आज स्ट्रगल मोड में है, खतरे में भी है और ज़्यादा से ज़्यादा कंपनीज ग्रोइंग मोड में है। तो टाटा एक ट्रस्टेड ब्रांड है। तो ट्रस्टेड मतलब बहुत पुराना, अ, एक इंडस्ट्रीज है। तो इस कंपनीज के ऊपर भरोसा किया जाए कि नहीं किया जाए, उसी के बारे में बात करूंगा। तो voltas आप सभी जानते हैं एक एयर कंडीशन, एक रेफ्रिजरेटर, साथ ही साथ माइक्रोवेव, आप देख सकते हैं। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। Air condition, air cooler, refrigeration, यहाँ पे देखिए वॉशिंग मशीन्स, यहाँ पे देखिए डिश वॉशर्स, माइक्रोवेव्स एंड यहाँ पे देखिए प्यूरीफायर्स, तो एंड वाटर यहाँ पे डिस्पेंसर्स, डिस्पेंसर्स। तो इस तरीके से प्रोडक्ट वो बनाते हैं। तो इसका मतलब इस तरीके से प्रोडक्ट एक फ्यूचरिस्टिक प्रोडक्ट है। आप कहेंगे सर क्यों? देखिए पहली बात ध्यान से सोच, ध्यान से इस, इस चीज़ को अगर सबसे पहले सोचना। देखिए मैं कोई भी स्टॉक के ऊपर निवेश करने से पहले मैं थिंकिंग एट फ्यूचर के लिए सोचता हूँ। एट फ्यूचर में क्या होगा, उस कंपनी क्या कर सकता है, वो मैं सोचता हूँ। कंपनी क्या करेगा नहीं करेगा वो अलग बात है, कंपनी करेगा क्या नहीं करेगा वो आपको डेटा देखकर ही पता चल जाएगा। उसका मैनेजमेंट किस तरीके से उसको चला रहा है वो आपको डेटा देखकर ही पता चलेगा। आपको देखना है उसका थिंकिंग फ्यूचर में कितना है, उसका प्रोडक्ट फ्यूचर में कितना काम कर सकते हैं। देखिए आज इंडिया में जितने गर्मी है, मतलब जो गर्मी है, आप same to same Saudi Arabia में चला जाएंगे, आप दुबई में चले जाएंगे तो वहाँ पे गर्मी इंडिया से कई गुना ज़्यादा है। इसीलिए देखिए दुबई हर सिटीज़ में यहाँ पे एयर कंडीशन बिठा रहा है। सऊदी अरबिया में भी देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा सिटीज़ में, घर में, हर घर में एयर कंडीशन देखने को मिलता है। क्यों मिलता है? गर्मी जितना बढ़ेगा हर घर में आपको एयर कंडीशन लेना ही पड़ेगा। तो जब एयर कंडीशन बढ़ेंगे तो किसका सेल होगा? इस तरीके से कंपनी का सेल होगा। क्योंकि देखिए इंडिया अभी ग्रोइंग मूड में है और इस ग्रोइंग मूड में लोगों के पास पैसा आएगा तो लोग क्या करेंगे, उसको खर्चा करने के लिए उसको मतलब देखिए लोगों को, लोगों को थिंकिंग क्या होते हैं, आप 100 लोगों को पकड़ लेना, उनमें से शायद आपको मतलब 100% लोगों से आपको 2% ही लोग दिखेगा जो शायद ज़्यादा पैसा खर्चा नहीं करते हैं। मगर आपको 100% से एट देखा जाए तो 98% लोग दिखेगा हाथ में पैसा आने के बाद ही सोच लेते हैं मुझे ये खरीदना है, वो खरीदना है, मुझे ये दिखाना है, लोगों को वो दिखाना है। ये तो आप जानते ही हैं। तो आ, इस तरीके से लोग आप आपके आसपास हैं तो आप ज़रूर कमेंट करना। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो ये जो प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट फ्यूचरिस्टिक है इसीलिए है क्योंकि लोगों को मन में हमेशा इस तरीके से प्रोडक्ट खरीद खरीदने का हमेशा आशा रहता है, क्योंकि इस तरीके से प्रोडक्ट फ्यूचर में ज़रूर लगेंगे, ज़रूर। क्योंकि गर्मी जब बढ़ेंगे तब घर में एयर कंडीशन, एयर कूलर, साथ ही साथ एयर हीटर, वाटर प्यूरीफायर, ये सब कुछ लगेगा। तो इस तरीके से प्रोडक्ट का डिमांड बहुत बढ़ने वाला है। तो इसीलिए मैं इस कंपनी के ऊपर अभी से फोकस रखने के लिए जरूर कहूँगा, क्योंकि इसका चार्ट पैटर्न आप देखेंगे ध्यान से, इसका चार्ट पैटर्न क्या बता रहा है। देखिए कोविड के सिचुएशन में इसका लेवल क्या था, कोविड के सिचुएशन में इसका लेवल था करीबन करीबन 400 रुपीज़ के आसपास, 440 रुपीज़ के आसपास। वहाँ से कंपनी ने किस तरीके से शानदार आपको रिटर्न दिया आप देख सकते हैं। 400 से जर्नी किया कंपनी, करीबन करीबन 1300 रुपीज़ के आसपास देखने को मिला था। तो 400 से 1300 ये जो जर्नी है ना, बहुत शानदार जर्नी देखने को मिला। तो यहाँ से कंपनी देखिए री रीबैक भी किया, री, रिवर्सल भी किया और एक बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिला। क्योंकि देखिए कुछ क्राइसिस के कारण, ग्लोबली इम्पैक्ट के कारण इस तरीके से क्रैश देखने को मिला। और अभी सभी जानते हैं कंपनी इस तरीके से गिरावट के पीछे और भी बहुत सारे कारण है, वो कारण यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूंगा। अभी आपको देखना है चार्ट पैटर्न क्या बता रहा है। चार्ट पैटर्न जो बता रहा है अभी देखिए 200 जो ईएमए है, इस ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब स्टॉक में और भी गिरावट होने का चांसेस है। तो गिरावट अगर होगा तो कहाँ तक हो सकता है। देखिए मैं एक ट्रेंड लाइन आपको ड्रॉ करके दिया, यहाँ पे जो ट्रेंड है, यहाँ पे इस, इस ट्रेंड को बोलता है रेजिस्टेंस, और यहाँ पे जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, इस स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को कंपनी को तोड़ना, मतलब इस कंपनी को तोड़ना बहुत ज़्यादा कोशिश करना पड़ेगा, क्योंकि जब कोई स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होता है वो ही कंपनीज के लिए अपर लेवल से साइड मतलब, सॉरी आपको सप्लाई जोन बन जाता है। तो सप्लाई जोन के हिसाब से देखा जाए तो 733 बहुत स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन है। अगर इस लेवल को तोड़कर सस्टेन करता है तो उसके बाद बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिलेगा और वो क्रैश लेवल होगा करीबन करीबन आप देखेंगे तो इस लेवल तक, मतलब साढ़े चार सौ लेवल तक। तो आपको मैं इसीलिए इस चार्ट को इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि कंपनी का लाइफ टाइम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो कंपनी इस तरीके से कारोबार आज नहीं बहुत बार कर चुके हैं। यहाँ पे भी देखिए कर, कर चुके हैं। आपको शायद छोटा लग रहा है, तब उस टाइम के पीरियड के हिसाब से बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसका हाई था ढाई सौ के आसपास और लो था करीबन थर्टी रुपीज़ के आसपास। तो सोचिए कितना बड़ा गिरावट देखने को मिला था। यहाँ पे भी था, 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 इस तरीके से भी था, और भी एक बार हो रहा है। तो इसका मतलब कंपनी इसी तरीके से काम करते करते आप में जाएगा। तो इतना शानदार डिस्काउंट प्राइस में इतना शानदार कंपनी का माल आपको सस्ते में मिल रहा है, तो इसका फ़ायदा आपको उठाना है कि नहीं है, आप खुद ही डिसीजन ले सकते हैं। तो मैं तो ज़रूर इस, इस तरीके से इंस्टॉलमेंट मतलब इन्वेस्टमेंट करता रहता हूँ। आप कहेंगे सर क्या आपके ऊपर में निवेश नहीं है? हाँ, मेरे इन्वेस्टमेंट है इस लेवल में। ये जो हाई तोड़ा था तब मैं निवेश किया था करीबन ग्यारह सौ रुपीज़ के आसपास, तो आज वो डिस्काउंट में दे रहा है, तो इसके ऊपर तो मैं तो माल जरूर उठाऊंगा, और भी गिरावट हो तो और भी माल उठाऊंगा। तो ये मेरा डिसीजन है, आपका डिसीजन मेरे डिसीजन के सेम टू सेम होना नहीं चाहिए, आपको थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा। तो कंपनी के मैनेजमेंट टीम कितना स्ट्रांग है वो थोड़ा सा आपको जानकारी दे दूँ। सत्ताईस हज़ार करोड़ के मार्केट कैप है इसका, कोई छोटा मोटा मार्केट कैप नहीं है। साथ ही साथ कंपनी का हर डेट आपको पॉजिटिव लगेगा, कंपनी में कोई भी कर्जा नहीं है, यही सबसे बड़ा स्ट्रेंथ है इस कंपनी का। तो आप इस स्ट्रेंथ को देखिए, इस स्ट्रेंथ को पकड़िए। हाँ, वैल्यूएशन के हिसाब से आप कहेंगे सर वैल्यूएशन बहुत बहुत ज़्यादा हाई है, इस चीज़ को आपको देखना है। इस हाई वैल्यूएशन के कारण ही स्टॉक में इस तरीके से गिरावट देखने को मिला है। तो देखिए कंपनी का मार्केट कैप टू सेल्स के हिसाब से तीन परसेंट के आसपास इसका मार्केट कैप टू सेल्स है। तो कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे कंपनी का सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ उतना खास नहीं है, तो इसलिए प्रॉफिटेबल जो मार्जिन है कंटिन्यूसली मेंटेन तो हो रहा है, तो उतना ग्रोइंग मोड में नहीं है, क्योंकि पहले भी 500 था, अभी भी 500 है, इसी रेंज के अंदर कंपनी अभी भी प्रॉफिट एंड लॉस दिखा रहा है। तो एज ए इन्वेस्टर क्या कर रहा है, देखिए कंपनी इस तरीके से गिर रहा है, अगर कंपनी में खराबी होता तो इंस्टीट्यूशन कब का माल बेचकर भाग जाता। फिर भी देखिए एफ I S और डी एस ने सबसे ज़्यादा होल्डिंग करके रखा प्रोमोटर के बाद। तो सोचना यही एक स्ट्रेंथ है, यही आपको बताता है कि कंपनी में कितना दम है। देखिए आपके पास मेरे पास कितना इन्फॉर्मेशन है, कंपनी के अंदर क्या चल रहा है ना चल रहा है, क्या हो रहा है ना नहीं हो रहा है, वो सब कुछ डेटा एफ I S और डी एस के पास होते हैं। क्योंकि आप और मैं कितना एक लाख, दो लाख, पचास लाख, एक करोड़ तक आपके पास पैसा है तो आप लगा सकते हैं, मगर ये लोग लाखों करोड़ में पैसा लगाते हैं। तो उस हिसाब से देखा जाए तो इस लोगों को ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, तो इसलिए वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद ही किसी कंपनी के ऊपर डिसीजन लेता है।
तो मेरे हिसाब से ये एक बेस्ट कंपनी है, मेरे खुद के ओपिनियन बता रहा हूँ, क्योंकि आपका ओपिनियन अलग भी हो सकता है, क्योंकि जो कंपनी के सारे पैरामीटर्स पॉजिटिव में है, जिसका कैश फ्लो भी अच्छा खासा मेंटेन हो रहा है, तो उस कंपनी के ऊपर अभी, अभी आपको अच्छा खासा मौका दिया जा रहा है। करीबन करीबन इस कंपनी का जो डिस्काउंट प्राइस है, मैं आपको एक साल के बारे में बात करूँ, पाँच साल के बारे में बात करूँ, मैक्सिमम के बारे में बात करूँ, तो कितना शानदार देखिए छः हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया। अगर यहाँ पे जो क्रैश हुआ था, लोगों ने सोचा कि माल बेच दूँ, तो क्या उसको इतना रिटर्न मिलता? बिल्कुल भी नहीं। आपको टाइम देना पड़ेगा, आपको लॉन्ग टर्म विजन के लिए कंपनी को बिजनेस को सोच कर टाइम देना पड़ेगा। तो कंपनी देखिए एक साल में करीबन करीबन थर्टी परसेंट के आसपास डिस्काउंट में कंपनी का प्रोडक्ट आपको दे रहा है, तो उस हिसाब से आप निवेश करिए। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के बारे में जानकारी आपको मिल चुका है, तो डिसीजन आपको होना चाहिए। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो कैसे लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।